Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। दोस्तों, अगर आप भी self study कर रहे हैं तो रेगुलर Time table के साथ पढ़ने से निश्चित ही आपका अपना अच्छा स्कोर आएगा। Self study करने वाले स्टूडेंट को निम्नलिखित बातों का ध्यान रखना है। सबसे पहले है टाइम पंक्चुअल। दोस्तों, Time table जो स्टूडेंट Time table के अनुसार स्टडी करता है, एग्जाम में अच्छा स्कोर करता ही करता है। आप अपने लिए स्टडी के लिए Time table बनाएँ और उस Time table के मुताबिक स्टडी करें। ऐसा Time table तैयार करें जिसमें आप डेली टेन से फोर्टीन आवर्स की स्टडी कर सकें। सेकंड पॉइंट है कंसंट्रेशन, यानी कि एकाग्रता। दोस्तों, आप जितनी भी देर पढ़ें उतनी देर बिल्कुल कंसंट्रेट होके पढ़ें। पढ़ने के लिए अपना एक ऐसा माहौल तैयार करें ताकि आप जितनी भी देर पढ़ रहे हैं उतनी देर कोई डिस्टर्ब ना हो। मन लगाकर ईमानदारी से पढ़ें। पढ़ते समय कोई भी विचार दिमाग में नहीं आना चाहिए। एक कॉन्फिडेंस के साथ पढ़ें कि इस बार मेरे को NEET 21 क्लियर करना ही करना है। तीसरा है फॉलो NCERT. दोस्तों, हमने प्रीवियस ईयर में देखा है कि जो भी क्वेश्चन आते हैं सारे NCERT से होते हैं, तो आपको NCERT घोट देना है। नेक्स्ट पॉइंट है mock test and previous year paper की प्रैक्टिस करें, क्योंकि कुछ क्वेश्चन तो प्रीवियस ईयर से सेम टू सेम आ जाते हैं और क्यों कुछ जो क्वेश्चन होते हैं वो कंसेप्ट बेस्ड क्वेश्चन होते हैं, तो प्रैक्टिस आपको करनी ही करनी है। नेक्स्ट है Revision. एक बार Syllabus को कंप्लीट करें, उसके बाद Revision की प्लानिंग अवश्य करें, क्योंकि आप और हम सभी जानते हैं कि नीट का Syllabus काफ़ी लॉन्ग है और एक बार पढ़ने के बाद में सभी भूल ही जाते हैं, तो उसका Revision करना बहुत ही ज़रूरी है। एक बार तो थ्रोली पूरे Syllabus को पढ़ें और उसके बाद उसका Revision करें। नेक्स्ट पॉइंट हम मानते हैं Test series की आप प्रैक्टिस करें। पहले Syllabus को थ्रोली कंप्लीट करें, फिर Revision करें और एग्जाम के नज़दीक Test series की प्रैक्टिस अवश्य करें ताकि आपको एक कॉन्फिडेंस मिल सके। तो दोस्तों, ये सभी बेसिक बातें हैं, इनको फॉलो करना ज़रूरी है, क्योंकि इन सब बातों को फॉलो करते हुए ही आप एक अच्छा स्कोर तैयार कर सकते हैं। सबसे बड़ी बात यह है कि अगर इंसान चाहे तो क्या कुछ नहीं कर सकता। अगर आपने ठान लिया है कि आपका सिलेक्शन श्योर, अगर आपका सिलेक्शन होना है तो आपका सिलेक्शन होगा ही होगा। जिन स्टूडेंट के तीन चार ड्रॉप ऑलरेडी हो चुके हैं वो बेफिक्र होकर एग्ज़ाम दें, क्योंकि मेडिकल में तीन चार ड्रॉप लग ही जाते हैं। और हमने ये कई बार देखा है कि चौथे या पांचवें ड्रॉप में स्टूडेंट को एम्स दिल्ली या फिर मौलाना आज़ाद जैसे इंस्टीट्यूट में भी एडमिशन मिला है। हिम्मत रखो, हमेशा पॉजिटिव रहो, यही दिमाग में रखो कि आपका NEET 21 में सिलेक्शन अवश्य ही होगा। Best of luck.